जय Hind। Flag hoisting is the most special moment for any Indian. तो मैंने सोचा क्यों ना इससे रिलेटेड कुछ अनकॉमन facts को एक्सप्लोर किया जाए। तो दोस्तों, आज इस video में हम बात करने वाले हैं हमारे अपने national flag यानी कि तिरंगे के बारे में। एक दो बातों को छोड़ दें तो गाइस बहुत सारे facts हैं जो हमें पता होने चाहिए लेकिन हम नहीं जानते हैं। या हम बात करेंगे कि किसने इसको बनाया, क्या रूल्स हैं जो हमें फॉलो करने चाहिए तिरंगे के साथ, और कैसे और कब एक आम आदमी को झंडा फहराने का अधिकार मिला। तो ये सब जानने के लिए इस video को लास्ट तक देखें और पसंद आए तो लाइक एंड शेयर कीजिए। क्या आप जानते हैं इंडिपेंडेंस मूवमेंट के दौरान छः बार बदलने के बाद आज के indian flag को एक साधारण से किसान पिंगली वेंकैया ने डिज़ाइन किया था। इसको 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को मान्यता मिली। तीन हिस्सों से बना ये झंडा तीन रंग को डिनोट करता है, इसलिए इसे tiranga कहते हैं। पहला केसरिया रंग जो कि शक्ति और साहस को दर्शाता है, दूसरा सफ़ेद रंग शांति और सत्य को, और हरा रंग उर्वरता, वृद्धि और भूमि की पवित्रता को दर्शाता है। बीच में धर्म चक्र, विधि चक्र को जिसको कहते हैं, अशोक के द्वारा बनाए गए सारनाथ मंदिर से लिया गया है। यह घड़ी के 24 घंटों को जो निरंतर चलते रहते हैं उनको दर्शाता है। मतलब जीवन गतिशील है और रुकने का अर्थ मृत्यु है। बात करते हैं कुछ मज़ेदार facts के बारे में। तो सबसे पहले हमें समझना होगा, हमारा ये जो जो झंडा है ना, हर कोई नहीं बना सकता। भारत में बेंगलुरु से 420 किलोमीटर स्थित हुबली एकमात्र लाइसेंस्ड इंस्टीट्यूशन है जो झंडा बनाने का और सप्लाई करने का काम। According to the Indian Standard Bureau, राष्ट्रीय ध्वज खादी से या सिल्क से ही बनाया जा सकता है। ये रेक्टेंगुलर शेप में बनता है और इसका ratio two is to one होता है। और हम indian flag को नहीं पहन सकते। 2005 के बाद हमें कपड़े पर छापने की आज़ादी मिली, लेकिन हम इसे सिर्फ कमर के ऊपर ही पहन सकते हैं, उसकी डिग्निटी और ऑनर को मेंटेन करते हुए। झंडे पर कुछ भी लिखने की मनाही है, सिर्फ कोई डिग्निटरी ही अपनी कार के सेंटर में indian flag लगा सकता है। अगर दो Flag लगाने हैं तो राइट में indian flag और लेफ्ट में दूसरे देश का Flag लगता है। झंडा केवल राष्ट्रीय शोक के अवसर पर ही आधा झुका रहता है। किसी भी झंडे को जो कि फट जाए या क्षतिग्रस्त हो जाए, उसे एकांत में नष्ट कर देना चाहिए। मुख्य रूप से साल में दो दिन FlagHoisting होती है। 26 जनवरी को राजपथ पर प्रेसिडेंट FlagHoisting करते हैं और 15 अगस्त को लाल किले पर झंडा फहराया जाता है। इस दिन भारत के प्रधानमंत्री यानी कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया झंडे में सिर्फ फूलों को ही लपेटा जा सकता है और कुछ नहीं। एक और रोचक तथ्य, 2001 से पहले भारत में कोई भी व्यक्ति 26 जनवरी और 15 अगस्त के अलावा FlagHoisting नहीं कर सकता था।
इंडस्ट्रियलिस्ट नवीन जिंदल ने एक पिटीशन दायर की तो सुप्रीम कोर्ट ने 2004 में सभी देशवासियों को ये अधिकार दिया कि वे जब चाहें tiranga फहरा सकते हैं। पहले रात में tiranga फहराना तो पूरी तरह वर्जित था, लेकिन नवीन जिंदल के अथक प्रयास के कारण 2009 में गृह मंत्रालय ने रात में भी tiranga फहराने पर मंजूरी दे दी। अगर आपको video अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए stay safe and explore Zindagi.